Hello students, welcome to IGNOU buddy. देखिए, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इग्नू की original Marksheet के बारे में, और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इग्नू से केवल दो घंटे में अपनी Marksheet को ले सकते हो। जिस फैसिलिटी के बारे में काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को पता नहीं है कि आप कैसे इग्नू से केवल दो घंटे में अपनी Marksheet को ले सकते हो और उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, इसी के बारे में आज की इस पूरी वीडियो में मैं बात करूंगा। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इग्नू से रिलेटेड हर अपडेट के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपको इग्नू से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है अपने असाइनमेंट से रिलेटेड या रिजल्ट से रिलेटेड, तो कैसे आप मुझे डायरेक्टली कॉल करके अपना डाउट मुझसे पूछ सकते हो, उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो है, उसको जाकर चेक कर लेना कि कैसे आप मुझे कॉल करके अपना डाउट मुझसे पूछ सकते हो। तो अब बात करते हैं आपकी इग्नू की Marksheet के बारे में। तो देखिए, इग्नू में जैसा कि आपको पता है कि जो आपकी Marksheet है वो आपको काफ़ी टाइम के बाद बड़ी मुश्किल से मिलती है। तो इग्नू में एक तो पहले ही असाइनमेंट्स के मार्क्स को अपडेट होने में काफ़ी टाइम लगता है, रिज़ल्ट को अपडेट होने में काफ़ी टाइम लगता है। तो इग्नू में हर स्टूडेंट का ये ड्रीम है एक तरह से कि उनकी Marksheet उनको जल्द से जल्द मिल जाए। तो आप कैसे अपनी Marksheet को जल्द से जल्द ले सकते हो केवल दो घंटे में, तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या करना पड़ेगा। तो पहले तो उसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है कि जो आपका ग्रेड कार्ड है वो पूरी तरह से कंप्लीट होना चाहिए। ये सबसे पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अगर आपको अपनी Marksheet चाहिए, आपके असाइनमेंट्स के और एग्ज़ाम के दोनों के मार्क्स आपके कंप्लीट होने चाहिए और आपका ग्रेड कार्ड पूरी तरह से कंप्लीट होना चाहिए। और दूसरा जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो ये है कि आपके पास कोई भी ऐसा एक वैलिड रीज़न होना चाहिए जिसकी वजह से आपको Marksheet चाहिए। तो वो वैलिड रीज़न कुछ भी हो सकता है, जैसे कि आपको कहीं और एडमिशन लेना है या फिर आपको किसी जॉब के लिए अप्लाई करना है, उसके लिए भी आप कोई भी उनको प्रूफ दे सकते हो, जिसके लिए आपको इग्नू के हेडक्वार्टर मैदानगढ़ी में जाना पड़ेगा। उसके आपको वैलिड रीज़न देने पड़ेंगे कि आपको Marksheet इतनी अर्जेंट क्यों चाहिए। तो अगर आप कोई वैलिड रीज़न दे देते हो उनको अपने एडमिशन के रिलेटेड या जॉब के रिलेटेड, तो आपको आपकी Marksheet केवल दो घंटे में मिल जाएगी। आपको एक एप्लीकेशन लिख कर देनी पड़ेगी और आपको आपका रीज़न बताना पड़ेगा, तो आपको आपकी Marksheet केवल दो घंटे में मिल जाएगी। तो ये इग्नू की फैसिलिटी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को पता नहीं है और इग्नू के स्टूडेंट इस फैसिलिटी का यूज़ कर सकते हैं अपनी Marksheet को जल्द से जल्द लेने के लिए। तो ये एक फैसिलिटी है, अगर आपको आपकी Marksheet जल्दी चाहिए तो आप ऐसा कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इस तरह की इग्नू से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching this video, thank you so much.